स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पे और आज के दिन की शुरुआत बहुत ही अच्छी। mukteshwar में आज तीसरा दिन है और भैया सुबह का वेदर जो है वो आप देख सकते हो, नीट एंड क्लीन, सूरज भगवान एकदम सामने, आप अपनी आंखों से बड़े आराम से इनको निहार पाओगे। और अच्छी प्रॉपर्टी हो तो बालकनी में बैठ के भैया सूर्य देवता के सामने चाय पीने के तो मज़े ही कुछ हो रहे हैं। और बाकी रही बात, लड्डू अभी सो रहा है, ममता उठ गई है। और एक चीज़ अच्छी हो रही है इस प्रॉपर्टी के बारे में, वो मैं आपको दिखाता हूँ। अगर प्रॉपर्टी से आप जो है हिमालय के भी दर्शन कर सकते हो यहाँ से, और हिमालयन रेंज दिखती दिखती है। उसके अलावा जहाँ पे सनराइज़ जो है ना वो बहुत ही लाजवाब यहाँ से दिखता है। ये हमारा डाइनिंग हॉल भी है और वेदर तो अच्छा है ही। और सुबह सुबह हम पहुँच गए हैं ब्रेकफास्ट करने। आज ब्रेकफास्ट में पूरी और आलू की बढ़िया तरीदार सब्जी बनी है, जिसका टेस्ट जो है काफ़ी पसंद आया लड्डू को और हमें भी। ब्रेकफास्ट करने के बाद हमने शुरू की पैकिंग। और मीनवाइल जो इधर आंटी जी थी ना, जो बच्चे कल जिन्होंने एक पहाड़ी खीरा दिया था, उन्होंने आज भी कुछ गिफ्ट दिया है। वो क्या दिया वो मैं आपको दिखाता हूँ। आज भी एक पहाड़ी खीरा जो था वो तो मिलना ही मिलना था, और उसके साथ भुट्टे भी दिए नोएडा ले जाने के लिए, क्योंकि उनको आज हमने बोला कि आज हम इस प्रॉपर्टी से चेकआउट कर रहे हैं क्योंकि nainital जाने का प्लान था, तो उन्होंने भैया गिफ्ट जो है माँ गिफ्ट कर दिया है।
ये लो जी, गाड़ी में सामान लोड हो गया है और फाइनल अभी के लिए हो सकता है प्रॉपर्टी ये भैया बहुत अच्छी लगी, मैं भी आगे आने वाले टाइम में भी ज़रूर एंजॉय करने आए, बट शायद वीडियो कैप्चर करने का टाइम ना मिले, एंजॉय करने का टाइम रहे फिर तो। ठीक है लड्डू, मज़े आए?
हाँ।
कितने मजे आए?
बहुत अच्छा लगा मुझे।
ओहो।
हाँ हाँ हाँ, देख लो सुकून देखो कितना, डॉगी भी आराम से सो रहा है, उसको कोई टेंशन ही नहीं है।
हाँ।
दोस्तों चेकआउट करने के बाद लगभग 35 मिनट के ड्राइव के बाद हम पहुंच गए bhalugaad waterfall. और इसकी एंट्री जो है ना वहाँ सामने से है। आप इस साइड से आते हो या फिर बवाली वाली साइड से भी आओगे ना तो मे बी इस साइड से भी आप जा सकते हो, बट यहाँ पार्किंग काफ़ी अच्छी है, कोई सोचने वाली बात नहीं है। और ये है मेन गेट जहाँ से एंट्री होती है। अगर बात कर ली जाए फ़ीस की तो टोटल सिक्सटी रुपीज़ जो है आपको पर मेंबर पे करना पड़ता है, एडल्ट की जो फ़ीस है। और इस साइड से हम आए थे। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, वहाँ पे देख सकते हो आप आगे की साइड जो यहाँ रास्ते पे जो पार्किंग अलाउ नहीं है क्योंकि भीड़ हो जाती है अभी जो वीकेंड पे जब आते हैं, लेकिन अभी सितंबर का मौसम है तो कुछ खास भीड़ है नहीं। देख सकते हो स्कूल के बच्चे आए हुए हैं बहुत सारे। और बाकी रही बात भैया हमारे बच्चे ये रहे। और यहाँ से एंट्री होती है, आपको फ़ीस दे पे करने के बाद एक स्लिप मिल जाती है जो आगे जाके शो करनी होती है। और ये है रास्ता जाने का फॉल तक। अब ये छोटा छोटा रास्ता है, बीच बीच में क्या हुआ छोटे छोटे स्टॉल्स भी हैं जहाँ पे आप बैठ के अपनी चाय पानी या मैगी का नज़ारा ले सकते हो। इस तरह पानी में भैया पैर डुबो के आप बैठ सकते हो। काफ़ी जगह है, मतलब बीच बीच में बहुत सारी स्टॉल्स भी मिलती हैं। तो पूरा रास्ता जो है लगभग एक किलोमीटर का ये ट्रैक है, थोड़ा ऊपर नीचे, मतलब मॉडरेट है, मतलब किसी भी एज ग्रुप को मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत आएगी। बाकी बीच में कुछ कुछ एक्टिविटीज़ भी चलती रहती हैं जो पेड एक्टिविटीज़ होती हैं, जिनको आप अपने बच्चों के साथ जो है एंजॉय कर सकते हो। लेकिन पूरे रास्ते में एक चीज़ कॉमन रहेगी, चारों तरफ जो है ना बढ़िया आपको नज़ारे देखने मिलेगा और नेचर के आपको बिल्कुल करीब फील होगा, क्योंकि जो पानी की आवाज़ है ना वो बहुत ही शानदार जो है आपको हील करती है। और बीच में कुछ भैया खेत वगैरह भी आ जाएंगे। तो मैं जैसा कि मैंने पहले ही बताया था ना, ओवरऑल जो है ट्रैक पूरा कह लो लगभग एक किलोमीटर का, और फाइनली आप पहुंच जाते हो bhalugaad waterfall पे। और जो कुछ इस तरीके के देखते हैं अभी का नज़ारा जो है ना वो मैं आपको दिखा देता हूँ। और एक काम करता हूँ, मैं यहाँ की वाइब जो है वो दिखाऊँ उससे पहले बता दूँ तो आगे की साइड जो थोड़ा गहरा है और यहाँ पे आसपास आप देख सकते हो कि जैसे लोग खड़े ही हैं, कुछ खास गहरा नहीं है और नहाना यहाँ पे अलाउड नहीं है। छोटे बच्चे भैया घुस जाते हैं लेकिन भैया बड़ों का अलाउड नहीं। और पानी देखो कितना साफ़ सुथरा है यहाँ पे। इनिशियली जब हम यहाँ पहुँचे ना तो लड्डू थोड़ा घबरा रहा था पानी में घुसने से, पर जैसे ही उसने पैर रखे उसको मज़ा आने लग गया भैया। और फिर धीरे धीरे करके ना लड्डू पानी में घुसता ही चला गया। लड्डू ने एक दो यहाँ पे दोस्त भी बनाए और उसके बाद भैया लड्डू ने खूब मस्ती करी पानी के अंदर। एक काम करता हूँ, ज़रा यहाँ की वाइब मैं आपको दिखा देता हूँ। आर्या की मस्ती तो भैया थमने का नाम नहीं ले रही थी। अगर आप बच्चों के साथ आ रहे हैं तो भैया आप भी एक चीज़ का ध्यान रखें, एक्स्ट्रा पेयर ऑफ क्लोथ ज़रूर लेके आए यहाँ पे। हमने सोचा नहीं था कि आर्या नहाने लग जाएगी, लेकिन भैया आर्या की मस्ती रुकने का नाम नहीं ले रही थी। दूसरी चीज़ जो बहुत ही मज़ेदार लगी वो ये है कि यहाँ पे साफ़ पानी में जब आप पैर रखोगे ना, छोटी छोटी मछलियाँ हैं यहाँ पे जो बहुत ही गुदगुदी सी करती हैं और बड़ा ही मज़ा आता है उसमें।
Bhalugaad waterfall घूम के भैया नीचे आ गए हैं और लड्डू को भूख भी लग गई है। अब भूख लगने के कारण मैंने दिखाई दिया था आपको वीडियो में क्या है। और भैया इसने गीला खुद हुआ ही हुआ, मेरे को भी गीला करा।
<laughs> मैं बच गई।
हम्म।
दोस्तों bhalugaad waterfall से लगभग एक घंटे की ड्राइव के बाद हम पहुंच गए kainchi dham यानी बाबा neeb karori के दर्शन करने के लिए। अगर आप nainital आ रहे हो, nainital के आसपास आ रहे हो तो भैया यहाँ तो आपका आना बनता ही है। इस साइड से आप आ रहे हो और ये रोड जो है अल्मोड़ा जाती है, तो पार्किंग की भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं, काफ़ी बड़ी पार्किंग है मंदिर से आगे, मंदिर से पहले भी और मंदिर के जस्ट बाद में भी। एंट्री आप इस साइड से करते हो, एक छोटा सा पुल है, इसको क्रॉस करके आप मंदिर के जो प्रांगण है उसमें एंट्री करते हो और एक फेरी लगाने के बाद आप यहीं से जो है बाहर की तरफ निकल जाते हैं दर्शन करने के बाद। और मेन जो है बाबा की समाधि जो है वहाँ पे देख सकते हो आप, जो मूर्ति यहाँ पे स्थापित की गई है जिनके आप दर्शन करते हो। और बाकी एक काम करता हूँ, मैं आपको अंदर लेके चलता हूँ। ये मेन वाला गेट जो है, तो इस गेट से आप जब एंट्री करोगे तो कुछ इस तरीके का नज़ारा देखने को मिलेगा। आज है मंडे का दिन और भैया भीड़ जो है एवरेज है और सैटरडे संडे को यहाँ पे काफ़ी भीड़ होती है। तो मैं तो आपको रिकमेंड यही करूँगा कि मॉर्निंग जो टाइम है सैटरडे संडे का वो अवॉइड ही करें तो अच्छा है, क्योंकि ट्यूसडे को भी काफ़ी लोग आते हैं। तो बाकी दिन जो आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो ट्रैवल प्लान कर सकते हो। और मंदिर की अगर एक और बात करूँ तो थोड़ा जो यहाँ पे आप अंदर आएंगे ना, ये मेन गेट है यहाँ पे मंदिर का, और इसके सामने जो है हाथ धोने के लिए जगह बनी हुई है जहाँ पे आप हैंड वॉश करके अंदर जा सकते हो। और रही बात भैया प्रसाद की, तो एक चीज़ मेरे को बिल्कुल अलग लगी, फर्स्ट टाइम मेरे साथ ऐसा हुआ है कि जो प्रसाद है ना यहाँ पे ऐसा कुछ चने का बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त प्रसाद जो है मिलता है।
हमने भी ये दर्शन किए। दर्शन करने के बाद पहुंच की साइड में एक अन्नपूर्णा भोजनालय टाइप एक छोटा सा रेस्टोरेंट है, जहाँ पे थोड़ा मन हो गया था चाय पीने का, तो चाय के साथ ले लिए पकौड़े जो कि हरी चटनी के साथ सर्व किए जा रहे हैं। और पकौड़े देख के ही आपको लगेगा कि सच में ये खाने लायक है। तो अगर आप ये neeb karori baba जी के दर्शन करने आए तो उसके मंदिर के गेट के बिल्कुल ही पास में ये अन्नपूर्णा भोजनालय है, जहाँ पे इन पकौड़ों के साथ आप जो है चाय का आनंद ले सकते हो।
हाँ जी दोस्तों, प्लान में थोड़ा सा चेंज करा हमने और ममता के सजेशन पे हमने क्या करा, neem karoli baba के पहले दर्शन कर लिए, जैसे कि मैंने आपको दिखाई दिया। और अब हम जा रहे हैं nainital.
हाँ, क्योंकि अगर आज पहले ये था कि आज nainital जाते हैं, बस लेक घूमते हैं और वापस आ जाते, तो बहुत भाग दौड़ हो जाती।
अच्छा
और जो neem karoli baba है, जो मतलब, मतलब मंदिर है जो, जो kainchi dham है, वहाँ पे तो मतलब मत्था टेकना था, दर्शन करने थे, तो वहाँ पे आधा घंटा भी सफिशियंट था और इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं थी, मतलब नॉर्मल था एकदम, सब कुछ एकदम शांति थी, बढ़िया सही से दर्शन हो गए हैं। और अब हम जा रहे हैं nainital, तो कल पूरा दिन रहेंगे nainital. हम तो पहली बार जा रहे हैं nainital.
हाँ, nainital. हम्म, और मौसम बहुत ही, एक मिनट में दिखाता हूँ अभी आपको। बस एक चीज़ नहीं दिखी है कि ये फूड ट्रक्स है ना, इस तरह के nainital वाले रास्ते पे ज़्यादा है कुछ, और वेदर बहुत ही बढ़िया हो रखा है एकदम इस साइड से, मतलब कुछ दिख ही नहीं रहा नीचे। अगर कोई देखे ना कि कुछ भी नहीं दिख रहा, इतने बादल बादल हो रखे हैं। हाँ जी दोस्तों, शाम के बज गए छः, हम पहुँच गए nainital और भैया होटल में चेक इन कर लिया है। और होटल की अगर बात की जाए तो the, the Aroma करके होटल है ये। डिस्क्रिप्शन में मैंने लोकेशन और लिंक डाल दिया। पहले एक काम करता हूँ, लिंक डाल, वो आपको एक रूम टूर दे देता हूँ, क्विक रूम टूर, और फिर चल रहे हैं भैया मॉल रोड की वॉक करने के लिए।
दोस्तों आपको रूम का टूर दिया जाए उससे पहले थोड़ा प्रॉपर्टी के बारे में बता देता हूँ, रीज़न भी बता देता हूँ क्यों हमने इस प्रॉपर्टी को बुक किया। तो भैया एंट्री इस साइड से होती है, हाई कोर्ट वाली साइड से, जैसा कि मैं शायद पहले ही बता चुका हूँ। और इस साइड से आप वॉक करके जो है लेक की तरफ जा सकते हो। अगर लेक और मॉल रोड और भैया स्टेडियम के बिल्कुल पास है, नैना देवी मंदिर के बिल्कुल पास ये प्रॉपर्टी है, मतलब वॉक करके आप बड़े आराम से जा पाओगे। और इस साइड से गाड़ियाँ नहीं निकलती है, लेकिन आपको वॉक करके या बाइक के थ्रू आप या बाइक या स्कूटी जो हायर करके भी अगर आप रहना चाहो तो, तो भैया आपके मज़े ही मज़े हैं फिर तो। और पार्किंग की यहाँ पे टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, काफ़ी पार्किंग। और शाम को nainital का व्यू जो है कुछ इस तरीके का यहाँ पे कॉर्नर से दिखता है और लेक जो है इस साइड है। चलिए जी, अब मैं आपको रूम में लेके चलता हूँ। और बाहर जो है बालकनी ओपन या कॉमन होने का फ़ायदा ये है कि बड़े आराम से आप वॉक भी करना चाहें ना तो वॉक जो है कर पाएंगे। चलिए जी, ये देखिए हमारा रूम। दो कैटेगरी के यहाँ पे रूम है, एक शायद नॉर्मल और एक डिलक्स टाइप है। और ये वाला जो रूम है ये I think deluxe category का होगा, बाकी पता नहीं भैया। जो भी रूम हमने बुक किया वो आप देख सकते हो। यहाँ पे ये बेड लगा हुआ है, टीवी भी इस साइड लगा हुआ है। और एक बहुत ही बढ़िया या प्रीमियम चीज़ जो मैं कह सकता हूँ वो है यहाँ के बाथरूम, नीट एंड क्लीन और काफ़ी बड़े बाथरूम है।
पानी गर्म वगैरह की तो भी आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, आ, मिल जाते हैं। बेसिक चीज़ें जो है सारी यहाँ पे आपको प्रोवाइड की जाती है। इस साइड यहाँ पे ड्रेसिंग टेबल है, इंटरकॉम की फैसिलिटी जो है यहाँ पे दी हुई है, लाइट बंद कर देते हैं। और एक काम करता हूँ, मैं ज़रा दीवार के पास से आपको दिखाता हूँ, फिर आपको शायद पूरा आइडिया लग जाए कि रूम का साइज़ क्या है। चलिए जी, अब चलेंगे एक्सप्लोर करने nainital को। और आज खाना जो हम बाहर ही खाने वाले हैं। दोस्तों होटल के अंदर भी रेस्टोरेंट है जहां हम ब्रेकफास्ट जो एंजॉय करने वाले हैं। और आज हमने जो रूम बुक किया है उसमें ब्रेकफास्ट जो इंक्लूडेड है। और आज हम जो है डिनर करने वाले हैं। मंदिर में दर्शन करने के बाद जो थोड़े nainital के पुराने ढाबे हैं, वहाँ शिवा ढाबा एक हमने नाम सुना है, किसी ने रिकमेंड किया, वहाँ करने वाले हैं। ये स्टेडियम और स्टेडियम के साथ में ये जो एरिया है ये हाई कोर्ट की तरफ जाती है, वन वे रोड है। और साइड में से इस प्रॉपर्टी के ऊपर आप निकल जाते हो वॉक करके। और स्टेडियम के बराबर में मंदिर की एंट्री और पार्किंग भी, अभी पार्किंग में देख सकते हो भैया काफ़ी भीड़ है। तो मैं तो रिकमेंड आपको ही करूँगा इस पार्किंग के भरोसे आप बिल्कुल भी ना आए। इवन मंडे तो भी काफ़ी भीड़ पार्किंग में, मतलब हो सकता है लगभग आपको थर्टी मिनट्स जो है वेट करना पड़े, क्योंकि गाड़ियों के जो स्लॉट्स हैं वो लिमिटेड होते हैं, जब तक कुछ निकलेगी नहीं तो भैया आपको जगह मिलेगी नहीं। और ये है मंदिर का प्रांगण बाहर का। एंट्री करते हो तो यहाँ से आप एंट्री करते हो, यहाँ पे जूते रखने का स्टैंड है तो बाहर निकालने की ज़रूरत नहीं है। हनुमान जी के सबसे पहले आपको दर्शन होते हैं। और मेन मंदिर जो है माँ नैना देवी जी का वो इस साइड है, आप देख सकते हो। काफ़ी खुला मंदिर है ये, बड़े आराम से आप दर्शन भी कर पाओगे, कोई भीड़ नहीं है आज के दिन तो। बाकी वीकेंड का भी है, मैं कुछ कह नहीं सकता। और लेक के एकदम बिल्कुल पास है तो बहुत ही अच्छी वाइब्स यहाँ पे आती हैं और आपको बहुत ही अच्छा लगेगा जब आप थोड़ी देर यहाँ पे बैठोगे। मंदिर से जब आप बाहर निकलोगे ना तो साइड में गुरुद्वारा जी है, वहाँ पे भी आप उनके मत्था टेक सकते हो। बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पे लगने वाला है। और साथ में ये जो है रोड, ये लेक और स्टेडियम के बीच में, जो कि मॉल रोड से मंदिर को कनेक्ट कर देती है। और लेक के अभी मतलब नज़ारे तो भैया कल देखेंगे, बाकी मीन वाइल मॉल रोड का नज़ारा जो है अभी का आप देख सकते हो। यहाँ पे थोड़ा सा बस ये है कि रात को ट्रैफिक कम हो गया, इसलिए थोड़ा वॉक करने में ज़्यादा मज़े आ रहे हैं। बाकी शॉपिंग की अगर बात कर ली जाए तो और तो कुछ खास पसंद नहीं आया, लेकिन मेरे को पसंद आया ये छोटा सा रिक्शा जो कि वायर से बना हुआ। कुछ कुछ चीज़ें ममता ने भी ली, लेकिन भैया अगर आप आ रहे हो तो लोकल जो कलाकार है ना या जो आर्टिस्ट है उनको ज़रूर सपोर्ट करें, कुछ ना कुछ ज़रूर यहाँ से लें, जो चीज़ें आपको अपने एरिया में नहीं मिलती हो। ये चीज़ मेरे को शायद मेरे को तो फर्स्ट टाइम दिखी थी, हो सकता है दिल्ली एनसीआर में मिल जाए, लेकिन मेरे को दिखी तो मेरे से रहा नहीं गया और मैंने खरीद ली। और उनके पास और भी बहुत सारी आइटम थी। और लड्डू को भैया चश्मा यहाँ का पसंद आ गया है। मॉल रोड पे वॉक करने के बाद हम पहुँच गए भैया बड़ा बाज़ार, जहाँ पे दो तीन रेस्टोरेंट है जो कि काफ़ी फेमस और काफ़ी पुराने भी है। यहाँ पे एक अनुपम रेस्टोरेंट भी है, गूगल पे आप ट्राई करेंगे, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी डाल दिया। यहाँ पे दो शिवा ढाबा भी हैं जो दोनों काफ़ी पुराने, मतलब दो भाइयों के हैं। तो भैया लेफ्ट वाला जो है माना जाता है कि सबसे पुराना है, यानी बड़ा बाज़ार की साइड से या मॉल रोड की तरफ से आओगे तो जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो ऑप्शन जो पुराना है। बट भैया गलती से हम घुस गए राइट वाले में। अब देखो दोनों भाइयों का ही है तो भैया टेस्ट तो आपको सिमिलर मिलेगा और हम ट्राई करने वाले हैं भैया। एक साल का जो है डिफरेंस है बेसिकली। बाकी एक्सप्लोर कर लेते हैं क्योंकि हमें कोई बताने वाला नहीं था, वो खाना खाने के बाद पता लगा तो हम घुस गए भैया शिवा ढाबा में। बट मान लेते हैं कि दोनों एक जैसे टेस्ट होगा, इसलिए हम बैठे अंदर और हमने खाना जो अपना ऑर्डर कर दिया। और इस जो रेस्टोरेंट का या ढाबे का जो नाम है वो है शिवा ढाबा। और खाना तो भैया कैसा होगा वो तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। मीनवाइल हमने क्या क्या ऑर्डर किया वो दिखाता हूँ। ये है कुमाऊनी रायता, जो कि भैया काफ़ी डिलीशियस जो है मेरे को और ममता दोनों को लगा। थोड़ा मिर्ची ज़्यादा थी तो लड्डू ने तो नहीं खाया। और ये है दाल, दाल फ्राई और बहुत ही बढ़िया। मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा अगर आप यहाँ पे आ रहे हैं तो ये दाल ज़रूर ट्राई करें। पनीर के आइटम भी इनके काफ़ी, हमें जो आसपास लोग खा रहे थे ना उनसे भी हमने फीडबैक लिया, काफ़ी खुश लग रहे थे। लच्छा परांठा और रोटी। अब भैया खाना आ गया, हम जल्दी से काम कर लेते हैं, खाना फिनिश करते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। डिनर करने के बाद जब बाहर निकले तो बड़ा बाज़ार से आप स्टेडियम की तरफ जाते हो ना, इस साइड से हम आए थे और जब निकल रहे थे तो लड्डू को एक चीज़ दिखी, वो है गब्बा यानी गुलाब जामुन। तो लड्डू का मन हो गया, लड्डू का मन होना तो लड्डू के पापा का तो मन भैया अल्टीमेटली हो ही जाता है। और ये हम कहाँ से खा रहे हैं वो दिखाता हूँ मैं। ये एक जगह है जहाँ से आप अगर भैया मीठा दूध यानी कढ़ाई वाला दूध पीने का मन करे या गुलाब जामुन खाने का मन करे तो ये जगह भी डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दी है, यहाँ पे आप आ सकते हो, गर्मा गर्म गुलाब जामुन और दूध जो है एंजॉय कर सकते हो। यहाँ प्रॉपर खाना भी मिलता है, अगर आप खाना भी खाना चाहो तो यहाँ पे खा सकते हो। और ये देखो, ये जो सामने आप देख रहे हो स्टेडियम के उस साइड पूरी मॉल रोड है। मॉल रोड के ऊपर के जाओ तो बड़ा बाज़ार है, इस साइड निकल जाता है। हम इस साइड से कहीं नीचे आ गए हैं और ये स्टेडियम है। अभी क्योंकि शांत है, क्योंकि सारे बच्चे जो है वो शाम को भी अंधेरे में तो कोई नहीं खेलता, और इस साइड से हम जाके वॉक करके अपनी प्रॉपर्टी पे वापस पहुंचने वाले हैं। रात के बज गए हैं दस और फाइनली हम पहुंच गए अपने होटल में वापस। और भैया ये है रिसेप्शन यहाँ का। और एक काम करता हूँ मैं रेस्टोरेंट भी दिखा देता हूँ जहाँ हम सुबह ब्रेकफास्ट करने वाले हैं। तो छोटा सा क्विक टूर रेस्टोरेंट का भी दे दिया जाना चाहिए आपको। और ये देखो, ये है यहाँ का रेस्टोरेंट, काफ़ी अच्छी सेटिंग है बैठने के लिए। और बाकी भैया आपकी मर्ज़ी के मुताबिक जो है खाना यहाँ पे आपको मिल ही जाता है। चलिए रूम में चलते हैं और आपको गुड नाइट आज।